दोस्तों, अगर आप मेरे बहुत पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा कि मुझे multimeter खरीदने और multimeter रिव्यू करने का बहुत ज़्यादा शौक है। तो आज मैं एक ज़बरदस्त multimeter लेके आया हूँ। ये multimeter आप लोगों ने शायद अभी तक नहीं देखा होगा। इस multimeter को pocket multimeter बोलते हैं, बहुत छोटा multimeter है, हॉकी कंपनी का है। चलिए इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। और सबसे छोटा multimeter कहा जाता है इसे। मुझे काफ़ी पसंद आया तो मैंने इसे परचेज कर लिया। तो सबसे पहले आपको बता दूं इसे मैंने कहाँ से ख़रीदा है। इसे मैंने मेकर बाज़ार से ख़रीदा है। उस वेबसाइट का लिंक आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। और बहुत सारे टूल्स वो सेल करते रहते हैं, तो उस वेबसाइट में आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे, उन टूल्स को भी आप परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हुए आपको multimeter के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। ये एक pocket multimeter है। देखिए साइज़ आप खुद देख सकते हैं, ये तो सिर्फ बॉक्स है, multimeter का साइज़ इससे और भी कम है। चलिए दिखाता हूँ आपको। शायद वीडियो में आपको इसका साइज़ बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, क्योंकि वीडियो में ना इमेज में पता नहीं चल पाता है, लेकिन अगर आपको मैं इस तरीके से दिखाऊं इसका साइज़ तो शायद आपको यकीन हो जाएगा कि ये दुनिया का सबसे छोटा multimeter है। अब आप लगा सकते हैं कि ये multimeter का साइज़ कितना सा होगा। और हमारे पास दूसरा multimeter है, इसका साइज़ देखिए, इसका साइज़ और इसका साइज़, यानी कि इसकी तुलना में एक येलो multimeter के साइज़ से करता हूँ तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि इसका साइज़ कितना है। ये रहा येलो multimeter, ये भी अलग-अलग कंपनी के आते हैं। तो इसका साइज़ देखिए और इसका साइज़ देख लीजिएगा तो कितना छोटा है, ये देखिए। तो यही चीज़ मुझे पसंद आई, बहुत छोटा multimeter था और मुझे काफ़ी अच्छा लगा तो मैंने परचेज़ कर लिया है। अब बात करते हैं इसको ऑन करने के लिए इसमें कौन सी बैटरी लगती है। तो बैटरी भी भाई multimeter छोटा है तो बैटरी भी इसमें छोटी लगेगी। वैसे कंपनी से इसमें बैटरी डल के आती है, फिर भी आपको मैं दिखाना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी लोगों को है ना क्वेश्चन हो सकता है, तो सभी का डाउट मुझे क्लियर करना रहता है। तो इसमें ये बटन सेल आता है, ये हालांकि बीस तीस रुपये में मिल जाता है। तो इस बटन सेल को अगर ख़त्म हो जाए तो आप इसमें डाल सकते हैं। और बाकी इसमें सारे फीचर्स हैं, जितने भी फीचर्स होते हैं वो सब इसके अंदर हैं। और इसका सीरियल नंबर आप देख सकते हैं और टोटली यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं पढ़ के, वार्निंग वगैरह तो सब, सभी में लिखी हुई रहती है। बाकी इसका सीरियल नंबर रहता है और ओरिजिनल multimeter की पहचान होती है। प्रोब्स इसमें छोटी सी हैं, बस इसमें आप अगर ये टूट जाती है तो उसकी जगह बड़ी प्रोब्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं और साइज़ दोनों का बिल्कुल सेम ही है। और इसमें ऑलरेडी कनेक्टेड है ये, प्लस की जगह प्लस, माइनस की जगह माइनस। इसमें एम्पियर का कोई भी इसमें नहीं दिया गया है, यानी कि हाई एम्पियर को आप चेक नहीं कर सकते। वैसे भी इसका इस्तेमाल बहुत कम लोग करते हैं एम्पियर का। तो बेसिकली जो भी चीज़ें बाकी सभी multimeter में जब भी फीचर्स होते हैं वो इसके अंदर है। चलिए एक बार आपको यूजर मैनुअल की तरफ ले चलता हूँ। तो यूजर मैनुअल वैसे आ, उन लोगों को ज़रूरत पड़ती है जिनको ज़्यादा जानकारी नहीं हो, तो मैं आपको लाइव बता रहा हूँ तो आपको यूजर मैनुअल की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला है इसमें वोल्टेज का, जो कि एसी वोल्टेज है। इस तरीके से आप इसको स्लाइड करेंगे तो एसी वोल्टेज यहाँ पर मिल जाएगा आपको। तो इसमें ऑटो भी, मे बी ऑटो इसमें लिखा है तो ऑटो वाला सिस्टम भी इसमें काम करेगा, बट ऑटो का मुझे नहीं लग रहा, सिर्फ यहाँ पर ऑटो डिटेक्शन का हो सकता है। और ये है आपका डीसी का, और ये है, ये है हमारा ओम्स का, यानी कि ओम्स के अंदर mega ohm, kilo ohm and ohms, यानी कि रजिस्टर मोड है। और बाकी मैनुअली इसको आप इधर से सिलेक्ट से स्विच कर सकते हैं डायोड पे और बजर पे। ये देखिए डायोड पे चला गया है और ये बजर पे चला गया है। तो बजर सबसे सबसे मेन चीज़ होती है multimeter में बजर और कंटिन्यूटी मोड, जिसमें सबसे ज़्यादा कंपोनेंट की टेस्टिंग करी जाती है। तो इसमें बजर भी देखिए काफ़ी अच्छा है और इसकी एक्यूरेसी ये भी सही है बिल्कुल, ठीक है। अब बाकी बात करते हैं बजर का हो गया, डायोड का हो गया और ओम्स का हो गया। तो तीन चीज़ें इस इधर पे चेक होंगी। ये एनसीबी का हो गया। सबसे अच्छा है कि एनसीबी भी इसमें दिया गया, अगल बगल हमारा एसी रन कर रहा है तो एनसीबी अभी इसमें चालू है। अगल बगल हमारे ना इलेक्ट्रिक फील्ड है, लाइव अगल बगल ही है, तो इसीलिए क्योंकि हमारे इधर पूरा सेटअप जो दिया गया है लाइट इधर है पूरा। तो ये देखिए, तो देखिए यहाँ पर ये काम हो गया, एनसीबी भी हमने टेस्ट कर लिया है। तो एनसीबी भी फीचर है, अच्छी बात है, इसमें दिया गया है। और हाँ, एम्पियर की बात करो तो थोड़ा इसमें आपको एम्पियर का ना हाई एम्पियर का चेक करने का नहीं मिलेगा, नॉर्मली आप मिली एम्पियर इसमें चेक कर सकते हैं और डीसी एसी दोनों में चेक कर सकते हैं। बाकी ये डीसी का है, उसको सेलेक्ट करके आप एसी का मिली एम्पियर कम एम्पियर तक आप चेक कर सकते हैं। और खुशी की बात तो मुझे ये लगी कि इसमें भी कैपेसिटर जो को चेक करने का दिया गया है, कैपेसिटर का आप माइक्रोफेराड टेस्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम का भी अभी आपको दिखा दूंगा, क्योंकि काफ़ी लोग पूछते हैं सर इसमें मैक्सिमम कितना दिखाता है, वो भी आपको अभी दिखा दूंगा। मैं कैपेसिटर का भी टेस्ट कर लगभग जितने भी डाउट्स होंगे वो सब क्लियर कर दूंगा। और ये हर्ट्ज़ का है, यानी कि फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी हमारे घर पे आती है, तो उसको यहाँ पे आप टेस्ट कर सकते हैं। एसी में होती फ्रीक्वेंसी, तो उसको हम टेस्ट कर सकते हैं। यानी कि जो भी एक नॉर्मली सभी मल्टीमीटर्स में होते, मैं ये नहीं कहूँगा कि सभी मल्टीमीटर्स में फीचर होते हैं, हालांकि येलो multimeter के अंदर इतने सारे फीचर नहीं होते हैं, लेकिन इसमें सभी फीचर दिए गए हैं, है कि नहीं, आपको मैंने क्लियर बता दिया। अब बात करते हैं स्टार्टिंग से इसको चलाने का। आ, इनके बारे में भी आपको बता दूं, पहले ये बताना सही रहेगा। तो यहाँ पर आ, इसमें ना सेलेक्ट वाला दबा के आप इसको ओम रजिस्टर मोड में, डायोड मोड में और इसको आप बजर मोड में लेके आ सकते हैं। ये रेंज का है, ये रेंज का है, तो इसको दबा के आप रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो और इसमें है ना ऑटो पावर ऑफ का फीचर है, सामने देखिए ऑटो पावर ऑफ का ये साइन होता है। कुछ देर आप इसको अगर आप चालू करके रखेंगे तो ऑटो पावर ऑफ हो जाएगा। यहाँ पर दिया भी है ऑटो पावर ऑफ।
और हाँ हाँ डाटा होल्ड, हाँ अगर आप कोई भी डाटा ले रहे हैं तो उसको होल्ड करके आप कुछ देर रखना चाहते हैं तो उसको होल्ड वाला दबा के उसको होल्ड कर सकते हैं। और बाकी इसमें क्या क्या फीचर्स हैं मैं आपको डिस्प्ले कुछ देर के लिए जब ऑन करूंगा तो डिस्प्ले में बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, आप पॉज करके देख सकते हैं। देख लिया आपने, मैंने भी देखा कई चीज़ें हैं। वैसे डिग्री सेल्सियस वाला भी दिया गया है यार, क्यों ना मुझे एक बार यूजर मैनुअल देखना चाहिए कि इसमें टेम्परेचर वाला है या फिर नहीं। यहाँ पर दिया गया कॉर्नर पर देख सकते हैं, मुझे मैनुअल देखना पड़ेगा। हालांकि मैनुअल में कहीं भी ऐसा मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन अगर आप इसमें प्रोब्स वाली हैं तो लगा के चेक कर सकते हैं। मैं इस चीज़ को ज़बरदस्ती नहीं कहूँगा कि ये है, ठीक है। तो सिर्फ डिस्प्ले में वो फीचर हमें दिखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं हम टेस्टिंग की। तो यहाँ पर हम एसी टेस्ट करते हैं सबसे पहले। चलिए, तो हमारे घर पे जो भी एसी आ रही है इसमें आपको मैं टेस्ट करवा के दिखा देता हूँ। तो एसी मोड में सिलेक्टेड है, ध्यान रखिएगा कि एसी में ही होना चाहिए। तो यहाँ पर भी हमारे घर पे आ रही है 203 वोल्ट, 203 वोल्ट आ रही है। अब हम बात करते हैं इसमें डीसी टेस्टिंग की। तो डीसी टेस्टिंग के लिए एक बैटरी की जरूरत पड़ेगी, इसको रखते हैं डीसी पे। तो यहाँ पर प्लस और यहाँ पर माइनस। तो ये अभी 3.7 वोल्ट इस बैटरी के अंदर उपलब्ध है, यानी कि अभी है। तो डीसी टेस्टिंग हो गया, एसी टेस्टिंग हो गया। अब बात करते हैं डायोड की टेस्टिंग और रजिस्टर की टेस्टिंग और करते हैं ओम्स की टेस्टिंग। और फिर से बता दूं, अगर आप इस multimeter को परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर परचेज कर सकते हैं। उसके साथ भी कई सारे इस वेबसाइट पर आपको टूल्स मिल जाएंगे, तो वो भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको एक रजिस्टर की टेस्टिंग करके, क्योंकि रजिस्टर ही मोड में है तो उसकी टेस्टिंग करके दिखाते हैं आपको। ये फ्यूजेबल है, इसकी वैल्यू जो भी रहेगी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। वेट करते हैं। ये टेन ओम्स का है और सामने अगर ओम्स का साइन आ रहा है तो ये ओम्स का होएगा। अगर किलो ओम्स यानी कि के के बाद ओम्स लिखा है तो किलो ओम्स, और एम ओम्स लिखा है तो मेगा ओम्स के रहेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा जूम कर लूँ क्योंकि कैमरे की क्वालिटी कभी कभी है ना, काफ़ी लोग कम पिक उसमें देखते हैं तो उनको साफ नहीं दिख पाता। तो रजिस्टर हमने टेस्ट करा, देखिए यहाँ पर ओनली, और और इसमें स्पीड का आप देख सकते हैं। तो थोड़ा डिटेक्ट करने में थोड़ा सा समय लगा रहा है क्योंकि जो चीज़ है क्लियर आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए टेन ओम्स, एक्यूरेसी सही है क्योंकि टेन ओम्स का ही रजिस्टर है और बिल्कुल सही एक्यूरेट इसने दिखाया है उस चीज़ को, कोई भी यहाँ पर वो नहीं है, आपके सामने बिल्कुल है। अब रजिस्टर चेक हो गया। अब बात करते हैं हम, चलिए दूसरे तीसरे रजिस्टर चेक करते हैं जो अलग अलग यहाँ पर वैल्यू की है। उसमें कुछ हमारी जो रजिस्टर्स हैं ये देखिए, ये एस एम डी बेस पे है तो उसको भी हम चेक करेंगे। अगर आपको multimeter चलाना नहीं, नहीं आता है तो देख लो, सीख लो, आपके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। और और पर्सनली मुझे ये multimeter काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि भाई छोटा है, पॉकेट में ये आसानी से आ सकता है।
और ये है हमारा 1.189 किलो यानी कि वन पॉइंट वन किलो ओम्स के समथिंग, 1.2 किलो ओम्स के समथिंग आप मान के चलिए, एक सौ नवासी यानी कि दो सौ, हाँ यानी कि 1.2 किलो ओम्स की ये रजिस्टर है, क्योंकि ऊपर नीचे होता है रजिस्टर का, है ना, टॉलरेंस का भी इसमें वैल्यू वो रहता है थोड़ा सा। तो बात करते हैं अगले रजिस्टर की, तो इसकी हम वैल्यू टेस्ट करेंगे। ये 99.9 ओम्स यानी कि 100 ओम्स, ठीक है, 100 ओम्स की ये रजिस्टर है। और हाँ, इसके ऊपर लिखा है एक सौ एक, हम्म, एक सौ एक, एक सौ वाली हंड्रेड ओम्स की होती है, ठीक है। बढ़िया इसने आ, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इसने और अच्छा दिखा है। अब बात करते हैं हम एक एलईडी टेस्ट करने के लिए मुझे लगता है कि इसके डायोड को सिलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि एलईडी एक डायोड होती है। सॉरी, सेलेक्ट करके यहाँ पर डायोड पे चले गए अपन। तो यहाँ पर किसी भी एलईडी को अगर आप टेस्ट कर रहे हैं तो आपने डायोड पर रखना होगा, क्योंकि एलईडी एक डायोड ही होती है, ठीक है। यहाँ पर इस एलईडी को हमने टेस्ट करा है, देखिए ये ग्लो होते हुए शायद आपको दिख रही होगी। कभी भी आप एलईडी को टेस्ट करते हैं तो इस टाइप के मल्टीमीटर्स में आपने डायोड पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। एलईडी यानी कि लाइट इमिटिंग डायोड, एलईडी एक डायोड के ही घर का एक सदस्य है, तो उसमें हमने डायोड के उसमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो एलईडी बिल्कुल सही है, तो उसको हमने टेस्ट करा है। तो अब दूसरी चीज़ है हमारी बज़र कंटिन्यूटी। तो कंटिन्यूटी में आप ऐसे देख सकते हैं कि कहीं पे ट्रैक वगैरह टूटा तो नहीं है, और इसमें कम वैल्यू के रजिस्टर आप चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी में, यानी कि सॉरी सिलेक्ट बटन दबा के हम अगले में स्विच होएंगे। तो कंटिन्यूटी में आप कम ओम्स के रजिस्टर चेक कर सकते हैं, ये दस ओम्स का है। और ऐसे कई ट्रैक्स वगैरह आप चेक कर सकते हैं कि ये ट्रैक यहाँ पर पूरा हो रहा है कि नहीं। इस तरीके से नेगेटिव में रख के इसको आप चेक कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक का चेक कर सकते हैं, ठीक है। ट्रैक्स वगैरह जो भी चीज़ें कंटिन्यूटी पे चेक होती है उन उन चीज़ों को आप कंटिन्यूटी पे चेक करेंगे। आ, ये सिर्फ इसी multimeter के लिए नहीं कह रहा हूँ, हर multimeter के लिए जो भी चीज़ें सिखा रहा हूँ ना, आपके पास जो भी multimeter है उसमें आप ये चीज़ फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो multimeter सीखना है तो आप एक सेपरेट वीडियो में बना दूंगा जिसमें बहुत ही डिटेल से आपको सभी चीज़ें वैसे दिखाऊंगा, और बना भी चुका हूँ सभी में। तो काफ़ी लोगों के पास वो multimeter उपलब्ध होते नहीं, तो इसीलिए मैं आपको है ना ज़्यादा है ना ये कहूँगा कि आप जो भी वीडियो मिलती है ना सीख लीजिए उसमें से, बाकी फीचर्स में एक जैसे ही होते हैं। और हाँ, इसमें तीनों चीज़ चेक कर ली हमने, एन सी बी यानी कि वही फेज जो अभी अभी आपको टेस्ट कराया था मैंने, यहाँ पर देखिए अभी फेज इसके आसपास आ रही है तो अभी ये डिटेक्ट कर रहा है। यहाँ पर देखिए कम आ रही है, काउंटर पर रखने से ज़्यादा ज़्यादा कर रही है, जितना पास ले जाएंगे उतना ज़्यादा बीप मारते रहेगा। और अगला वाला है मिली एम्पियर का। तो मिली एम्पियर यानी कि किसी भी चीज़ पे आप जो लोड दे रहे हैं वो कितना लोड ये ले रहा है, और वो बहुत कम एम्पियर जहाँ पर आपको लोड को टेस्ट करना हो तब आप इसको टेस्ट कर सकते हैं, वो भी सीरीज़ में। और ज़्यादा जगह पे मत कीजिएगा मेरे हिसाब से। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर एक बैटरी है, इसमें मैंने एक एलईडी को लगा के रखा हुआ है, ये देखिए इस तरीके से। तो मिली एम्पेयर अगर चेक करना चाह रहे कितना एम्पेयर ये ले रहा है, तो इसको आप इस तरीके से ना मिली एम्पेयर रेंज पे रख लीजिएगा और एक प्रोब को आप इधर पे लगाइएगा, एक प्रोब को इधर पे सीरीज में चेक करना है आपने, ठीक है। तो इस तरीके से चेक करेंगे तो वहाँ पे दिखा देगा कितना, और ये आगे माइनस लिखा हुआ रहा है तो इसको हम उल्टा करेंगे तो ये पॉजिटिव पे भी दिखाएगा अपन को। तो ये ले रहा है करीब करीब पैंसठ चौंसठ, मतलब वो अप डाउन अप डाउन हो रहा है। तो लगभग इसको मैं एक एक्यूरेट वैल्यू मान के चलूँ तो लगभग साठ मिली एम्पेयर के समथिंग ले रहा है, ठीक है। साठ मिली एम्पेयर के समथिंग ये ले रहा है लोड लगभग ये एलईडी। तो इस तरीके से हमने इसको चेक करा। हाँ, अगर मैं एक एलईडी को चेक कर रहा हूँ तो एक एलईडी को चेक करूँ तो वैसे फूक जाएगी नौ वोल्ट से, फिर भी अगर आपको एक एलईडी का चेक करके दिखाऊँ तो ये कितना ले रही है, ये ज़्यादा लेगी क्योंकि इसमें वो है दो एलईडी का साठ और इसमें ज़्यादा दिखाएगा। तो इस तरीके से लोड को चेक करा जाता है। वैसे ज़्यादा एम्पीयर वाले में मत इसको कीजिएगा यूज, और कभी भी डायरेक्टली आप इसको बैटरी भी कनेक्ट मत कर दीजिएगा, आपकी प्रोब्स भी जल सकती है, इसके अंदर का प्रॉब्लम भी हो सकता है, ठीक है। और अब बात करते हैं कैपेसिटर की, जो कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये उन लोगों के लिए ज़्यादा जो कैपेसिटर का ज़्यादा काम करते हैं, मोटर वोटर का ज़्यादा काम करते हैं, उनको कैपेसिटर का माइक्रोफेरेड टेस्ट करना, न्यूनोफेरेड चेक करना उसमें कर सकते हैं। तो एक कैपेसिटर है मेरे पास, इसमें इसको हम नेगेटिव पर रख लेते हैं और इसको हम दूसरे प्रोब को हम पॉजिटिव पर रख लेते हैं। और कैपेसिटर सही है या फिर ख़राब है उसका पता करने के लिए आप इसको बजर रेंज पे रखिएगा। ये कैपेसिटर के जो स्टोरेज है माइक्रोफेरेड वो शो करता है, ठीक है, ये ऑप्शन, इसलिए क्लियर बताना ज़रूरी होता है। तो ये कैपेसिटर कितने माइक्रोफेरेड का है उतना अगर ये शो नहीं करता है तो कैपेसिटर आपका ये वीक पड़ चुका होता है, इससे आप ज्ञात कर सकते हैं। फिर भी हम चेक करके आपको दिखाना चाहेंगे, वेट करते हैं क्योंकि अभी ये कैपेसिटर ना तुरंत वैल्यू नहीं दिखाता है, चार्ज होता है उसके बाद ये वहाँ पर फीडबैक देके उसको वैल्यू दिखवाता है। तो ये बता रहा है हमारा चार सौ, चलिए चालीस मान के चलते हैं क्योंकि बढ़ भी रहा है घट भी रहा है, चार सौ तैंतालीस, चलिए चार सौ पैंतालीस मान के चलते हैं क्योंकि बढ़ते जा रहा है। तो चार सौ पैंतालीस एम एफ, एम एफ लिखा हुआ है तो माइक्रोफेरेड, चार सौ पैंतालीस माइक्रोफेरेड इस कैपेसिटर का वैल्यू दिखा है, लेकिन हम यहाँ पर चेक करना चाहेंगे तो कितने माइक्रोफेरेड का आप चेक देख सकते हैं। उसने दिखाया चार सौ पैंतालीस माइक्रोफेरेड और इसने दिखाया चार सौ सत्तर माइक्रो, इसमें लिखा है चार सौ सत्तर माइक्रोफेरेड। आप किसी भी कैपेसिटर को ले लो तो जितना भी उसमें लिखा है उतना कभी भी शो किसी भी उसमें नहीं करता। क्यों? उसका भी एक रीज़न है। यहाँ पर देखिए फाइव परसेंट इसमें टॉलरेंस ऊपर नीचे होती है, इसमें नहीं लिखा है बट कैपेसिटर्स में हमेशा लिखा रहता है five percent plus minus. Tolerance जो होती है उसका भी बहुत बड़ा रोल रोल रहता है, यानी कि इस एक्यूरेट वैल्यू से ऊपर नीचे भी वो दिखा सकता है, इसका सबसे बड़ा वो है ना एग्जाम्पल उसमें दिया रहता है। इसमें शायद लिखा होगा फाइव परसेंट ऊपर नीचे, हम्म, इसमें भी नहीं लिखा, बट टॉलरेंस हमेशा होती है कैपेसिटर पे और रजिस्टर पे। तो चलिए इसका चेक करते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग पूछ रहे थे मेरे को, पिछले वीडियो भी मैंने एक बनाई थी multimeter, वो दूसरा multimeter था, बट इसमें मैं आपको दिखा दूंगा। ये है सैंतालीस सौ माइक्रोफैराड का, तो ये क्या ज़्यादा माइक्रोफैराड के कैपेसिटर की वैल्यू दिखा पाएगा कि नहीं, उसको भी हम एक बार चेक करके देखना चाहेंगे। वेट करते हैं, क्योंकि ये एक बार चार्ज होता है कैपेसिटर, उसके बाद फीडबैक देके उसको वैल्यू दिखवाता है। बहुत ज़्यादा इसने मतलब इसको डिटेक्ट कर दिया कि काफ़ी ज़्यादा ये कैपेसिटर का वैल्यू है। तो ज़्यादा इस यूज़र मैनुअल में देखना पड़ेगा कि मैक्सिमम कितना ये दिखा सकता है। तो यहाँ पर इसने बिल्कुल इसको बोल दिया कि नहीं, ये ज़्यादा वैल्यू है इसकी, नहीं दिखा पाएगा। फिर भी एक बार हम टेस्ट करते हैं तसल्ली के लिए। माइक्रोफैराड पे तो चला गया था, स्विच हो गया था, देखिए एन एफ पे अभी नैनोफैराड पे है। फिर भी हम एक बार इसको रखते हैं, देखिए ये स्विच हो जा रहा है उधर पे, लेकिन हो क्या रहा है ये देखिए ओ एल जीरो एल दिखा दे रहा है। ये ओवर वोल्ट ओवर माइक्रोफैराड का है, यानी कि इसके मुताबिक, यानी कि ये इतना नहीं कर पाएगा, इसने साफ साफ बोल दिया। हालांकि अदर अदर हम multimeter की बात करें तो इसमें भी एक रेंज दी गई है, दो सौ करीब दो सौ माइक्रोफैराड तक ही ये दिखाएगा। इसने तो कम से कम चार सौ का भी दिखाया है। और और मल्टीमीटर्स में अलग अलग रेंज होती है, वो तो इस चीज़ की क्षमता पे आधारित होती है, लेकिन लगभग मुझे लगता है कि ये हज़ार माइक्रोफैराड तक के कैपेसिटर का दिखा सकता है। फिर भी हम एक बार टेस्ट करना चाहेंगे क्योंकि काफ़ी लोगों का क्वेश्चन हो सकता है, तो क्लियर बताना और क्लियर दिखाना मेरे हिसाब से सही होगा। चलिए, क्योंकि काफ़ी लोग हैं ना भरोसा करते हैं हम पे, और हम हमेशा आपको अच्छी चीज़ दिखाएंगे और अच्छी चीज़ बताएंगे। नॉलेज आपको मिलनी चाहिए, अच्छी मिलनी चाहिए। सॉरी, मैंने यहाँ पर फिंगर टच करी है, फिंगर टच नहीं करनी है। एक प्रोब में आप कर सकते हैं सपोर्ट के लिए, बट दूसरी प्रोब में करेंगे तो हाथ का भी वो कुछ ना कुछ सेंस कर लेगा, तो वैल्यू गड़बड़ा जाएगी। हाँ, इसने दिखा दिया है हज़ार माइक्रोफैराड के हम कैपेसिटर की टेस्टिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर वो हज़ार तो नहीं दिखा पा रहा, आठ सौ अस्सी माइक्रोफैराड दिखा दे रहा है, यानी कि दो सौ नहीं आठ सौ अस्सी, यानी कि लगभग एक सौ बीस माइक्रोफैराड के वो समथिंग कम दिखा रहा है। टॉलरेंस का ही इसमें सबसे बड़ा रोल है, ऊपर नीचे आपको दिखाएगा ही दिखाएगा, लेकिन ये आ, सक्षम है हमारे हज़ार बारह सौ माइक्रोफैराड या ऊपर भी दिखा सकता है। अभी उस वैल्यू का नहीं है, लेकिन हज़ार का ही था मेरे पास, उसी का आपको दिखा दिया। अब आप लोग मे भी कुछ भी चीज़ें यहाँ पर जो भी मैंने बताई होंगी वो अच्छी तरीके से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे, ठीक है। तो फिर आपको दोहराऊंगा, अगर इस multimeter को परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। सबसे लास्ट का हर्ट्ज का यानी कि फ्रीक्वेंसी, हमारे घर पे जो एसी आ रही है उसमें पचास हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी होती है, तो क्यों ना आपको लगा लगे हाथ इसको टेस्ट भी करवा दिया जाए। तो ये multimeter है और ये हमारा डायरेक्टली हम एसी पे डाल देते हैं, और यहाँ पर देखिए पचास पॉइंट थ्री ये हर्ट्ज, पचास हर्ट्ज की इसमें फ्रीक्वेंसी आती है, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको दिखा दिया है।
तो सब चीज़ें अभी हमारी क्लियर हो गई हैं ए टू जेड। बाकी है ना, क्या चाहते हैं आप इसके अंदर मैं आपको खोल के दिखाऊं तो उसका भी कमेंट कर देना, खोल के दिखाऊंगा। और अगली वीडियो जो इसकी बनाऊंगा, अगर आप मेरे को सजेस्ट करते हैं या फिर मेरे को बोलते हैं कि कमेंट करके कि अगली वीडियो बनाओ, इसको खोल के दिखाओ और इसके बारे में कुछ अदर चीज़ें बताओ, या फिर इससे डिटेल आप टेस्टिंग करवाओ किसी भी चीज़ की, तो डिटेल करवा दूंगा। फिर भी आप लोगों की कमेंट का हमेशा इंतज़ार रहेगा। आ, बाकी पसंद आए तो लाइक करो और शेयर करो और सभी को ये सजेस्ट करो जिनको छोटा छोटा multimeter लेने का शौक़ है। Take care, link in description.